Hello everyone, welcome to electrical department. आज के सेशन में हम लोग Polytechnic 6th semester का subject utilization of electrical energy का आठवां लेक्चर देखेंगे। इसके पिछले वीडियोज़ में हमने पढ़ा कि incandescent lamp क्या होता है, इसका construction, working और एप्लीकेशन को देखा। तो आज के सेशन में हम लोग देखेंगे जो आपके Syllabus में है Discharge lamp. तो Discharge lamp पे क्या होता है, इसका construction, working और एप्लीकेशन देखेंगे। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने इस प्रकार का lamp कभी न कभी ज़रूर देखा होगा। ये lamp जो होते हैं विभिन्न प्रकार के प्रकाश उत्पन्न करते हैं, जैसे मतलब कि ये कई प्रकार के कई रंग के प्रकाश को उत्पन्न करते हैं। तो आप लोगों ने इस प्रकार का lamp आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस प्रकार का lamp आपने कभी न कभी ज़रूर देखा होगा। देखिए Discharge lamp आपका है Discharge lamp. तो Discharge lamp का मीनिंग क्या होता है आपको बता दें कि मतलब कि Discharge lamp, डिस्चार्ज किसे बोलते हैं। देखिए जब हम कोई भी गैस, गैस में करंट को प्रवाहित करते हैं तो उसे हम इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज बोलते हैं और यही होता है आपका Discharge lamp. इसका डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से होगा, एक ऐसा lamp जिसमें Discharge tube के द्वारा लाइट प्रोड्यूस किया जाता है उसी को बोलते हैं Discharge lamp. कहने का मतलब इसमें एक Discharge tube होता है, उसमें हम इलेक्ट्रिक करंट प्रवाहित करते हैं और उस Discharge tube में गैसेस भरी होती हैं। तो ऐसा lamp जिसमें Discharge tube के द्वारा लाइट प्रोड्यूस किया जाता है उसी को बोलते हैं Discharge lamp. पहले आपको इस lamp के बारे में डिटेल में समझा देते हैं, इसके बाद इसका construction और working को देखेंगे। देखिए कहने का मतलब यह जो lamp होता है इसमें एक Discharge tube होता है और आपका Discharge tube जो है कुछ इस प्रकार का दिखता है। अब ये जो Discharge tube आपको दिख रहा है इसमें साधारणतः हम नोबल गैस जैसे कि आर्गन, नियॉन, क्रिप्टॉन, जेनान इस प्रकार की गैसों को भरते हैं या फिर इन सभी गैसों को मिश्रण होता है। अब जो इस ट्यूब में आपको दिख रहा है इसके एंड साइड पर किनारे पर दो इलेक्ट्रोड होते हैं और इस इलेक्ट्रोड के माध्यम से ही हम हाई वोल्टेज इसको प्रदान करते हैं और जो इसमें गैसेस भरी होती हैं इन्हीं गैसों के द्वारा लाइट प्रोड्यूस किया जाता है। अब हमने बताया कि यह Discharge lamp जो होता है यह विभिन्न प्रकार के रंग के प्रकाश को उत्पन्न कर सकता है। ऐसा इसलिए संभव होता है क्योंकि जो इसमें गैसेस भरी जाती हैं सभी गैसेस का एटॉमिक स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है, सभी गैसेस की प्रॉपर्टीज़ अलग-अलग होती हैं, इसलिए जो गैसेस भरी जाती है उसी पर डिपेंड करता है कि यह किस रंग का प्रकाश उत्पन्न करेगा।
तो आपको इस lamp का डेफिनेशन और एक बेसिक नॉलेज हो गया होगा कि Discharge lamp जो होता है इसमें क्या होता है, एक Discharge tube होता है। उस Discharge tube में जो होती है गैसेस भरी जाती हैं और इसके बाद उसको जब हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिक सप्लाई देते हैं तो वह क्या करता है, Discharge tube के माध्यम से वह लाइट प्रोड्यूस करता है। तो एक ऐसा lamp जिसमें Discharge tube के द्वारा लाइट प्रोड्यूस किया जाता है उसको Discharge lamp बोलते हैं। और इसी lamp को चूँकि इसमें गैसेस भरी जाती हैं तो इसको Gas discharge lamp भी कहा जाता है। और आपको बता दिए Discharge lamp का मीनिंग होता है कि जब गैसों में करंट प्रवाहित किया जाता है तो उसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज बोलते हैं। और इसी सिद्धांत पर आपका Discharge lamp जो होता है वर्क करता है। अब हम देखते हैं Discharge lamp का कंस्ट्रक्शन कि इस lamp को डिज़ाइन किस प्रकार से करते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात तो Discharge lamp में हमने आपको बताया, जैसे कि आप लोगों को चित्र में भी दिखाया कि Discharge lamp कुछ इस प्रकार से होता है। तो उसमें आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एक ट्यूब होता है। अब इस यही ट्यूब जो होता है मेन होता है इसमें। तो Discharge lamp में क्या होता है, एक ट्यूब होता है और इस ट्यूब में जो गैसेस होती हैं वह लो प्रेशर पर रखी जाती हैं। इसमें क्या है, गैस के रूप में जो है नोबल गैस भरा जाता है और यह lamp विभिन्न प्रकार के रंग के प्रकाश को भी उत्पन्न कर सकता है। यह इस पर निर्भर करता है कि गैस ट्यूब में कौन सा गैस भरा गया है। जैसे अगर गैस ट्यूब में नियॉन गैस भरते हैं तो यह रेड और ऑरेंज प्रकार कलर का प्रकाश उत्पन्न करता है। देखिए सभी गैसेस का एटॉमिक स्ट्रक्चर जो होता है अलग-अलग होता है और गैसें जो होती हैं अपने एटॉमिक स्ट्रक्चर के आधार पर कुछ तरंग दैर्ध्य का विकिरण उत्सर्जित करती हैं और इसी पर डिपेंड करता है कि जो आपका Discharge lamp है वह किस प्रकार का, किस रंग का प्रकाश उत्पन्न करेगा। अब देखिए गैस ट्यूब के अंत में दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। इन्हीं इलेक्ट्रोड के माध्यम से हम हाई वोल्टेज सोर्स इसको प्रोवाइड करते हैं। अब हम देखते हैं कि Discharge lamp कैसे वर्क करता है। Working of discharge lamp. तो जो Discharge tube होता है उसमें हम नोबल गैस भरते हैं। नोबल गैस भरकर ट्यूब के दोनों सिरों के मध्य जो इलेक्ट्रोड होता है उस इलेक्ट्रोड की सहायता से हाई वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं। अब इस lamp में जो गैस होता है वह उच्च वोल्टेज की वजह से आयनित हो जाता है। चूँकि जो गैस होता है वो उसमें लो प्रेशर होता है, इसलिए गैस जो होता है वो ट्यूब में बना रहता है। अब ये जो आयनित इलेक्ट्रॉन होते हैं ये एक एंड से दूसरे एंड, मतलब एक छोर से दूसरे छोर तक जाने की प्रवृत्ति रखते हैं। अर्थात जो मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन आयनित हो जाते हैं, जो आयनित इलेक्ट्रॉन होते हैं ये मूव करने लगते हैं उस ट्यूब के अंदर।
अब इस प्रक्रिया में, इस प्रोसेस में होता क्या है, जो आयनित इलेक्ट्रॉन होते हैं और जो अनआयनित इलेक्ट्रॉन होते हैं वो आपस में कोलाइड करते हैं, मतलब आपस में टकराते हैं और लाइट को एमिट करते हैं। अब जो इसमें गैस का प्रयोग किया जाता है इस ट्यूब में, उस गैस के गुणों के आधार पर प्रकाश के विभिन्न रंगों का उत्पादन किया जा सकता है। तो इस प्रकार से आपका जो Discharge lamp होता है वो वर्क करता है। अब हम देखते हैं application of discharge lamp. Discharge lamp के एप्लीकेशन को देखने से पहले हमें अभी इसी के बारे में आगे भी पढ़ना होगा। यहाँ पर आपको केवल Discharge lamp के बारे में समझना है, लेकिन अभी आगे आप mercury vapour lamp, sodium vapour lamp आदि जैसे lamp पढ़ेंगे तो उसमें भी Discharge lamp का जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है वही काम करता है। तो Discharge lamp के टाइप्स की अगर बात करें तो Discharge lamp होता है वो तीन प्रकार का होता है। एक होता है लो प्रेशर डिस्चार्ज, एक होता है हाई प्रेशर डिस्चार्ज, एक होता है हाई intensity डिस्चार्ज। तो ये तीन तीन टाइप के जो होते हैं आपके Discharge lamp होते हैं। तो अगर इसके एप्लीकेशन की बात करें तो Discharge lamp का प्रयोग जो होता है स्ट्रीट लाइटिंग, मतलब जो सड़कों पर लाइटिंग किया जाता है उसमें किया जाता है। स्पोर्ट एरेनास, मतलब कि जो स्पोर्ट्स पे लाइट लगाए जाते हैं वो सो Discharge lamp होता है। एयरक्राफ्ट में होता है, जिम्नेशियम में होता है और कई प्रकार के इंडस्ट्रीज़ में होता है। अब देख लेते हैं अगर एग्जाम में ए, मतलब कि एप्लीकेशन न पूछे और कुछ पूछ ले कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है, तो अगर जो Discharge lamp होता है उसके एडवांटेज की बात करें तो यह इसको मतलब कि सबसे पहले आपको बता दें, इसके पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था incandescent lamp. तो incandescent lamp को रिमूव करके हटा दिया गया, इसके बाद क्या हुआ, Discharge lamp आया। मतलब डिस्चार्ज incandescent lamp में जो भी कमियां थी उसको यहाँ पर सुधारा गया है। incandescent lamp का जीवन काल कम होता है, लेकिन ये वो Discharge lamp होता है आपका, इसका लाइफ जो होता है लॉन्ग होता है, मतलब इसका जीवन काल अधिक होता है और कीमत में यह कम होता है। और इसको हम नंबर ऑफ एप्लीकेशन, मतलब कई प्रकार के एप्लीकेशन के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। और इस lamp का सबसे अच्छी बात यह है कि यह विभिन्न प्रकार के कलर के रंग के प्रकाश को उत्पन्न कर सकता है। तो अगर इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज इसके ज़्यादा डिसएडवांटेज नहीं है, लेकिन अगर हम इसका कंपेयर करें CFL से या LED से तो इसके कॉस्ट में डिफरेंट आता है, मतलब अधिक या कॉस्टली पड़ता है जो फ्लोरेसेंट lamp होते हैं, CFL होते हैं उसकी अपेक्षा। तो यही एक इसका डिसएडवांटेज है। तो आज के इस वीडियो में हमने जाना Discharge lamp का डेफिनेशन, उसका construction, working प्रिंसिपल, एप्लीकेशन और एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो इस इन टॉपिक को इस वीडियो हमने देखा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपको अगला टॉपिक के बारे में बताएंगे। उम्मीद है आपको Discharge lamp के बारे में पूरी तरह समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे।